वेल्कम एवरिवन, मैं विशाली शर्मा, आपका स्वागत करती हूँ VS Economics चैनल पर तो चलिए बीना किसी तेरी के आज की टोपिक को शुरूप सब्सक्राइब करें VS Economics चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी आने वली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकी आज का हमारा टोपिक है Concept of Consumer Equilibrium वन कोमेडिटी के केस में और टो कोमेडिटी के केस में तो चलिए बीना किसी देरी के आज की टोपिक को स्टार्ट करते हैं What is Consumer Equilibrium? यानि के उभोकता संतूलन Consumer Equilibrium को इंदी में कहा जाता है उभोकता संतूलन Consumer Equilibrium क्या है? Consumer Equilibrium refers to a point of maximum satisfaction when he is spending his given income across different course यानि के Consumer Equilibrium किसको दिखाता है? या उस point को दिखाता है कि जब Consumer अपने satisfaction को maximize करता है कब करेगा वो अपने satisfaction को maximize? जब वो अपनी given income को spend करता है वो अपनी जब given income को खर्च करता है किसके ओपर? different goods के ओपर यानि कि जब वो different goods को खरीदने के लिए अपनी income को खर्च करता है ताकि उसे ज़्यादा से ज़्यादा satisfaction मिल सके उसे कहा जाता है Consumer Equilibrium मतलब तब Consumer जो होता है वो Equilibrium में होता है जैसा कि आप सब जानते हैं कि Consumer का main motive क्या होता है अपनी satisfaction को maximize करना ज़्यादा से ज़्यादा उसका जो satisfaction है वो कैसा हो maximize हो तो next concept इसमें हमारे पास आता है Marginal Utility Analysis and Consumer Equilibrium अब जैसा मैंने आपको बताया कि Consumer का main motive होता है अपने satisfaction को maximize करना अब satisfaction को तो maximize करेगा लेकिन साथ ही साथ यह भी पता होना बहुत ज़रूरी है कि वो Equilibrium का जो point है वो कहाँ attain होगा यानि कि Equilibrium का जो point होगा जो संतूलन का जो point होगा जो संतूलन का बिंदू होगा वो उसे कहाँ पर मिलेगा इसके लिए हम two different situations के बारे में पढ़ेंगे सबसे first हम पढ़ेंगे when only one commodity is consumed यानि कि जब वो केवल एक commodity का use करता है जब वो केवल एक commodity को consume करेगा तब उसका satisfaction level क्या होगा या फिर तब उसका equilibrium point कौन सा होगा और second when two or more communities are consumed जब वो दो या दो से ज़ादब communities का use करेगा या consumption consume करेगा तब उसका satisfaction जो point होगा या फिर उसका equilibrium जो level होगा वो कहां होगा उससे पहले हम पढ़ेंगे इसमे assumptions of consumer equilibrium consumer equilibrium की assumptions क्या-क्या है ठीक है consumer equilibrium की assumptions क्या-क्या है सबसे first जो assumption हमारे पास आती है वो है कि utility can be expressed in cardinal numbers कि जो utility होती है उसको किसमे expressed किया जाता है cardinal numbers में जानि कि जो utility होगी उसको expressed करेंगे cardinal numbers में जैसे कि 1, 2, or 3 next आता है marginal utility of money remains constant जो marginal utility होती है money की वो कैसी रहती है constant रहती है next आता है law of diminishing marginal utility holds good जैसा कि आपको पता है law of diminishing marginal utility क्या होती है मैं इससे पहली वीडियो में आपको बता चुके हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा किसी goods का consumption किया जाता है ज़्यादा से ज़्यादा जब किसी goods को consume करते हैं तो उससे मिलने वाली जो marginal utility होती है वो क्या होने लग जाती है कि हमारी काम होनी शुरू हो जाती है next assumption आती है consumer behaves rational अब जैसे कि आप सब जानते हैं कि जो consumer होता है वो कैसा होता है rational होता है यानि कि उसका क्या aim होता है उसका यह aim होता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा आपने satisfaction को क्या करें maximize करें ठीक है वन कोमेडिटी के case में consumer का जो equilibrium होगा वो कहां होगा purchase of a commodity by a consumer depends on three factors अब देखे जब किसी commodity को purchase करने के लिए जो consumer होता है ना होता है ना वो तीन factors पर depend होता है तीन factors जो होते हैं वो निर्भर करते हैं कि कौन कौन से factors होते हैं पहला price of the commodity कि उस community का price कैसा है second marginal या फिर total utility of the community उसकी marginal और total utility कैसे है and third marginal utility of money और marginal utility जो है money की वो क्या है अब आपके सोच रहे होंगे कि what is marginal utility of money marginal utility of money क्या है marginal utility of money refers to fourth of a rupee to a consumer कि एक consumer के लिए rupee की क्या कीमत है एक consumer जो है उसके लिए rupee की क्या कीमत है which is determined by consumer himself इसे जो consumer होता है वो खुद determine करता है यानि कि देखो पैसे की जो कीमत होती है वो हर consumer के लिए different होती है यानि कि अगर हम richer section की बात करते हैं तो उसके लिए किसी भी community को खरीदने के लिए जो उसकी केमत है उसके लिए differ होगी अगर हम middle class की बात करेंगे तो उसके लिए अलग होगी अगर हम poor section की बात करते तो उसके लिए अलग होगी तो वैसे तो देखा जाए मार्जिनल यूटिलिटी जो होती है मनी कि जिसे हम short form में कहते MUM MUM जो होती है वह constant होती है इसमें constant हम लेकर चलते for utility लेकिन कि डिफर होती है man to man लेकिन सब लोगों के लिए क्या होती है यह differ in पाई जाती है इसे हम एक टेबल के जरी संजहेंगे आप अपनी स्कीन पर टेबल देख रहे होंगे unit of commodity x जो कि हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6 तक दे रखी है next mu x इसको दिखाएगा marginal utility x commodity की क्योंकि यह आपने हम one commodity की बात कर रहे हैं तो हम के अवल x commodity को लेका चलेंगे जो आपको आपके screen पर show हो रही है 20, 18, 16, 10, 0 और minus 5 उसके बाद हम निकालेंगे MUM marginal utility किसकी money की अब marginal utility money की निकालने के लिए कैसे निकालते हैं देखो rupees 1, 1 rupees जो होता है न वो किसके बराबर होगा हमारा 4 utils के मैंने आपको पहली बताया था कि जो marginal utility होती है money की वो constant रहती है अजप्शन में हमने पढ़ा था तो constant इन्होंने लेकर चला है तो यह कितनी लेकर चलते हैं कि भी एक रुपे में कितनी लेकर चल रहे हैं यह 4 utils को तो हम क्या करेंगे जो Mux होगी हमारी marginal utility x community कि उसको हम हम डिवाइड करते जाएंगे किससे 4 से ठीक है उसको हम डिवाइड करते जाएंगे किससे 4 से तो 20 डिवाइड में 4 5 18 डिवाइड में 4 4.5 इस तरह से हम इसको डिवाइड करते जाएंगे किससे फोर से ध्यान रखेगा बच्चे कई बार पूछते हैं कि केवल फोर से इसको डिवाइड क्यों किया क्योंकि हमने मार्जिनल यूटिलिटी जो है मनी कि हम कॉंस्टेंट लेकर चले हैं और इन्होंने हमें खुद का है कि जो रुपीज वन है वो किसके एक वाल है ओर आगे तक भी हम जब वनकॉमिलिटी की बात करें मार्जिनल यूटिलिटी जो हमारी कॉंस्टेंटेंटी रहेी वो रहे गी हमारी फोर यूटिल्सublita कहा है तो इस तरहे से हम इसको क्या करेंगे निकालेंगे मार्जिनल युटिलिटी ओफ्ष मनी अब आप देखिए आपके स्क्रीन पर वन कॉमिडिटी का डायग्राम शो हो रहा होगा जहां पर हम देखेंगे कि कंजूमर का इटली बीरियम कहां होगा आपके डायग्राम में आपको OX X पर क्या दिख रहा है पर आपको दिख रहा होगा मार्जीनल यूटिलिटी एंड प्राइस ओप्राइस भी कह सकते हैं अब देखिए प्राइस जो है पी-एक्स यानि के आपको पर इसके उपर यह एक लंबी लाइन आपको दिख रही है यह आपको क्या दिखाती है कि जो प्राइस है हमारा वह क्या फोर है तो जो प्राइस है हमारे पास वह क्या है उसके बाद उपर से नीचे की ओर जो स्लोप आ रहा है वह दिखा रहा है आपके पास M.U.S. marginal utility किसकी X community ठीक है और बीच में हमारे पास एक C point है वो किसको दिखाएगा हमारा point of equilibrium को अब हम यह देखेंगे कि point of equilibrium कैसे आया first point आपके screen पर है Mux is a downward sloping curve अब Mux जो है वो कैसा करव है downward sloping अब आप अब आप यह देखें कि MuxAnonरth of an Ox इसका मतलब Mux decline हो रहा है कि commodity X का consumption हो रहा है ना वह इंक्रीज हो रहा है ठीक है ना वह में हम X का consumption ज्यादा कर रहे है जिसके वज़े से Mux वह डिक्रीज हो रहा है और सो को दिखाएगा विन लिए उसमें नीशीं मार्जिनल रिटोटै को उस्में, मैं यही तो पड़ा था कि जब हम किसी कॉमिडिटी का कंस्फिशन जाधा करते रहेंगे तो उससे क्या होगा कि उसकी जो मार्जिनल utility होगी वो कम होनी शुरू हो जाएगी अब यहां पर भी हम क्या कर रहे है commodity X का जो consumption जादा कर रहे है X जो है हमारा commodity उसका consumption जादा हो रहे है जिसके विज़े से MU है हमारी क्या होडी decline हो रही है इसलिए उसका slope उपर से नीचे की हो रहे है downward नेक्स पॉइंट आता है PX जो है वो किसको इंडिकेट कर रहे है market price को पी commodity X का जो market price है उसको शो कर रहे है जो कि अपना fix जो होता है और equal होता है किसके rupees 4 के next point आता है MUX कर जो है हर point पर MUX कर जो है वो किसको शो करेगा कि जो MUX है वो अपना किसकी terms में रुपीज की terms में है ठीक है यह indicate करता है कि price that consumer is willing to pay for each such tax into commodity यह उस price MUX जो अपने पास लोग दिख रहा है यह उस point को दिखाता है हर point पर ही क्या दिखा रहे है कि consumer जो है वो willing है किसी भी commodity की price को pay करने के लिए ठीक है यह point कि उसको दिखाएगा कि जो consumer है न वो किसी भी commodity की price को pay करने के लिए willing है अब next point हमारे पास आता है point C आपके screen पर दिख रहा होगा point C जो हमारे पास किसको दिखाता है point C हमारे पास दिखाएगा point of equilibrium को जहाँ पर आपको शो हो रहा होगा PX equal होगा MUX के अब PX equal होगा MUX के नहीं पर क्या मतलब है कि when consumer he is the price which willing to pay यानि के consumer जो price pay करने के लिए willing है और जो वो actually pay करना चाहता है वो दोनों एक दूसरे के equal है जब वो दोनों एक दूसरे के equal होते हैं तब point जो हमारा equilibrium होता है यानि कि जो consumer pay करना चाहता है मतलब वो कितना पे करने के willing है और कितना वे actually pay करता है जब वो दोनों एक दूसरे के equal हो जाते हैं तो वो दिखाता है हमारा point of equilibrium को ठीक है next आये next आपको दिखाता है price he is willing to pay greater than price actually pay अब कहता है कि अगर देखो next पहला हमने क्या का equilibrium कब होगा दोनों का जब जो वह willing है पे करने के लिए और जो वह actually pay करता है वो दोनों एक वनों next point हमें कहता है कि जो वह पे करने के लिए willing है अगर वह greater है जितना वह actually pay करता है तो हमारा किसको दिखाता है consumer makes again तो consumer को क्या हो गया फायदा हुआ ना तो वह दिखाएगा consumer surplus आपके screen पर आपको shaded portion दिख रहा होगा यह दिखाता है consumer के surplus को यानि कि consumer को फायदा हुआ इसको हम एक example से समझ सकते हैं मान लीजिए कोई एक consumer है उसको शूज लेने है वह market में गया और वह उसको शूज लेने है अब वह अपने घर से यह सोचकर market में जाएगा कि मुझे 200 रुपे तक की शूज लेने है लेकिन वह market में जाता है उसको जाकर यह पता चलता है कि उसक है तो नेक्ट्ट्च दिखाता है यह हमारे क्या होगा state of equilibrium होगा जहापे consumer का surplus होगा वो क्या होगा maximum होगा जो आपको shaded area दिख रहा होगा area a b c तो इसके अंदर पर हमने यह पड़ा उसके बाद हम इसको यह बता सकते हैं कि जो हमारा one commodity के case में equilibrium point क्या होगा जब mux upon px यानि कि जो वह actually pay करना चाहता है यह पूरा mux upon px और equal में MUM यानि कि margin literature of money और जो वह expect करता है ठीक है पे करने के लिए जब वो दोनों इक दूसरे के equal हो जाते हैं तो हमारा one commodity के case में consumer जो होगा वह equilibrium में next आता है consumer equilibrium to community के case अब जहां two community के case की बात करते हैं तो इसे हम two communities को लेकर चलेंगे महाँ पर हमने mux upon px लिया था is equal to mum के equal होगा इसी तरह से यहाँ पर हम क्या लेंगे एक community और लेंगे y, muy upon py equal to mum अब यहाँ पर consumer equilibrium में कब होगा जब दोनों एक दूसरे के equal होगे mux upon px equal होगा muy upon py के और equal होगा m um के ठीक है मतलब x का community के marginal utility white community के marginal utility और equal होगी वो marginal utility of money के जो expect करता है ठीक है कि वो इतना करेगा वो equal होगे तब हमारा जो consumer होगा वो two community के case में equilibrium को अचीव करेगा अगर mux जादा होगी तब equilibrium में नहीं होगा और अगर कम होगी तब भी वो equilibrium के situation में नहीं होगा इसे भी हम एक टेबल से समझ सकते हैं अब आपनी स्कीन पर table देखिए आपको unit of community दिए हुई है mux m y यह हमें हमारे पास किस फोर्म में यूटिल्स के फॉर्म में अब mux दे रखा है 25-20-15-10-0 m y दे रखा है 30-26-15-20 अब देखो यहां पर mux और m y दोने दूसरे के equal है किस unit पर थर्ड यूनिट ऑप community पर थर्ड यूनिट की जो community है थर्ड community पर दोने एक दूसरे के equal है यानि के px upon py यहां पर एक दूसरे के equal होंगे तो यहां पर जो consumer होगा वो consumer equilibrium की conditions क्या क्या है देखें फटाफट से हम देख लेते हैं consumer equilibrium की conditions भी वह ही है जैसे हमने पहले पड़ा first point देखिए one community के case में पहले हम one community की case की बात करेंगे कहता है equilibrium में consumer कभ होगा जब price community की equal होगी marginal utility of money value मतलब money value of marginal utility x community की equal होगी y के यानि कि PX equal होगा MUX के हमने बताया तो तब क्या होगा consumer जो होगा equilibrium में होगा और उसका satisfaction जोगा वो maximize होगा अब इसके अंदर next देखिए यह कहता है कि मान लेजिए अगर MUX अपना greater o PX से यह कहता है कि मान लेजिए अगर MUX जो है MUX अगर हमारा ज्यादा हो PX से तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब वो marginal utility x community जो है उसका consumption ज्यादा कर रहे है इसका मतलब वो जो good x है उसका ज्यादा purchase कर रहे है good x को ज्यादा खरीद रहे गूड एक्स को जादा खरीदने का मतलब यह कि वह गूड एक्सा कंजप्शन जादा कर रहे अब जमेने आपको बताया था जब किस जीचा कंजप्शन जादा किया जाता है तो उससे मिलने वाली मार्ज ये यूटिलिटी हमारी कम होती चली जाती तो हमारी क्या हो जाएगी कि llevar गें प्रोसेस कब तक चलता रहेगा जब तक पी एक्स एक्वल नहीं हो जाएगा म्यांसन गर्श को मतलब कैयी इसका मतलब प्लूंट जैक अब वह कंघा रहत इसका मतलब मुए दुबारा कम हो गया मार्जिनल यूटिलिटी यह भी कब स्टोप होगा जब तक दोने दूसरे के एकवल नहीं हो जाएंगे नेक्स प्ट आता है मैं व्यूटिव ज्यादा करेंगे कंस्टन जयादा करेंगे उससे मिलनेवाली मार्जिन यूटिम मेरी कम होती इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि जो कंजूमर है वह X की जो कॉमिडिटी है उसको उस पर ज्यादा स्पेंड कर रहा है जो हमारा साइन है ग्रेटर दैन का वह X की तरफ है तो इसका मतलब जादा खर्चा कर रहा है अब वह X पर जादा खर्चा करेगा तो उससे क्या होगा X होगी कम हो जाएगी ये उसको ज्याद़ ज्यादा उस पर खर्चा कर रहा है उसका उसका कंसेब्शन करेगा तो हम्यू जूगी अपनी कम हो जाएगी और हम्यू कम हो जाएगी ऊधर म्यू अपनी coward जाएगी यह ऐस से कॉन्टिनस कब तक चलता रहे यूटिलीटी वाय की कम हो जाएगी और एक्स की जादा हो जाएगी यह प्रोसेस भी तक चलेगा जब तक दोने इक दूसरे के एकवल नहीं हो जाते हैं मतलब जिसका कं सर्चन जादा हो रहा है, इसकी मारजिनल यूटिलीटी भी अपनी कम होती जाएगी, नेक्स्ट सेम पॉइंट है marginal utility जो है वो constant रहेगी मनी कि नेक्स्ट पॉइंट law of diminishing marginal utility holds goods यानि कि law of diminishing marginal utility जो है वह यहाँ पे कैसी होगी अपने diminish हो जाएगी अब उसके बाद एक बाद ध्यान लखिएगा एक्जाम के अंदर में ली यह question बहुत important है हमेशा पुछा जाता है कि m u x upon p x greater than क्यों है m u y upon p y के या फिर इसके opposite m u x upon p x less than क्यों है m u y upon p y के तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में thank you